हेलो एवरीवन, EXAM WARRIOR में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसे आप सभी को पता है कि हम लोग दृष्टि पब्लिकेशन की बुक एनसीईआरटी भारत एवं विश्व का भूगोल के प्रश्नों को चैप्टर वाइज कवर कर रहे थे। इसके पहले की वीडियो में हम क्लास सिक्स, सेवन्थ और एट्थ के प्रश्नों को देख चुके हैं। आज इस, इस वीडियो में हम क्लास नाइन और क्लास इलेवन के प्रश्नों को देखेंगे। क्लास नाइन्थ के ज्योग्राफी के बुक का नाम आपका सामाजिक विज्ञान समकालीन भारत वन और क्लास इलेवेंथ की बुक का नाम है भारत भौतिक पर्यावरण। दोनों के चैप्टर लगभग सेम है, इसलिए जो है एक ही साथ करेंगे। इसमें आपका टोटल छः चैप्टर है। पहला आपका भारत आकार और स्थिति, दूसरा है भारत का भौतिक स्वरूप, तीसरा आपका भारत का अपवाह तंत्र, चौथा जलवायु और पांचवा चैप्टर प्राकृतिक वनस्पति तथा वन्य प्राणी और छठा आपका मृदा। ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे अक्सर एग्जाम में प्रश्न बनते हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला चैप्टर है भारत आकार और स्थिति। इससे प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, भारत के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पहला कह रहा है भारत देश उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। ये बात सही है, भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। दूसरा है भारत का सबसे पूर्वी देशांतर 80 डिग्री 7 मिनट है। ये आपका गलत है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसमें सत्य पूछा है, ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा, केवल एक सही है। ये गोलार्ध होते क्या है, देखिए ये मान लीजिए पृथ्वी है, तो जो जीरो डिग्री देशांतर यानी जो भूमध्य रेखा है, तो भूमध्य रेखा पृथ्वी को दो भागों में बांटती है। तो जो ऊपरी भाग है उसे उत्तरी गोलार्ध कहा जाता है और जो नीचे का भाग है उसे दक्षिणी गोलार्ध कहा जाता है। और जो है भारत किस गोलार्ध में है, तो आपका उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा, आप सभी को पता होगा। व्याख्या देखते हैं। केवल कथन एक सत्य है, भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। कथन दो असत्य है, भारत का मुख्य भाग 8 डिग्री 4 मिनट उत्तर से 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश तथा 68 डिग्री 7 मिनट पूर्व से 97 डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर तक विस्तारित है। देखिए भारत का ये क्या है आपका, ये अक्षांशीय विस्तार है और ये जो है आपका देशांतरी विस्तार है। ये ध्यान रखिएगा, दोनों इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संघ राज्य का सबसे दक्षिणी बिंदु है? भारतीय संघ राज्य का सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा है? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, इंदिरा पॉइंट जो है ये आपका सबसे दक्षिणी बिंदु है। ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। भारतीय संघ राज्य के सबसे दक्षिणी बिंदु को इंदिरा पॉइंट कहा जाता है, जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। सन 2004 में सुनामी आने के कारण यह क्षेत्र जलमग्न हो गया। भारतीय संघ राज्य का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है? इंदिरा कॉल है, जो जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है तथा सबसे पश्चिमी बिंदु गुहर मोती और जो गुजरात में है और सबसे पूर्वी बिंदु किबिथू जो अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। आप ऐसा समझिएगा, देखिए इंपॉर्टेंट है।
जो अगर पूछा जाए सबसे उत्तरी बिंदु तो आपका इंदिरा कॉल है। इंदिरा कॉल सबसे उत्तरी बिंदु है और ये जम्मू कश्मीर में। अब सबसे दक्षिणी बिंदु पूछा जाए तो आपका इंदिरा पॉइंट, इंदिरा पॉइंट ये आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। और अगर आप पूर्वी बिंदु पूछा जाए तो किबिथू है। किबिथू जो है कहाँ पे है? किबिथू ये आपका अरुणाचल प्रदेश में सबसे पूर्वी है। और सबसे पश्चिमी कौन सा है? सरक्रिक या गुहर मोती, इसे सरक्रिक नाम से भी जाना जाता है। और ये कहाँ पे है? गुजरात में। लेकिन अगर पूछा जाए मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है तो आपका कन्याकुमारी। अगर मुख्य भूमि जोड़ दिया जाए तो आपका कन्याकुमारी हो जाएगा। ठीक है, ये पांचों पॉइंट्स आप ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। आगे बढ़ते हैं, भारत के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पहला कह रहा है भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का तीन प्रतिशत है, तो ये गलत है। भारत की उत्तर पूर्वी सीमा पर भ्रंशोत पर्वत अवस्थित है, नहीं, ये भी गलत है। ऑप्शन डी, ना तो एक और ना तो दो, ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाएगा। व्याख्या देख लेते हैं इसके बारे में। कथन एक असत्य है, जो व्याख्या है उसको आप ध्यान से सुनिएगा, इसमें कई सारे प्रश्न जो है क्लियर होते हैं। भारत के भूभाग का कुल क्षेत्रफल लगभग बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर है, जो विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का दो दशमलव चार प्रतिशत है। ठीक है, भारत विश्व का सातवां बड़ा देश है, किस नंबर का? सातवां है। और भौगोलिक क्षेत्रफल के दृष्टि से छह बड़े राज्य कौन कौन से हैं? आपका रूस है, दूसरे नंबर पर कनाडा है, तीसरे नंबर पर आपका संयुक्त राज्य अमेरिका, चौथे पे चीन और पांचवें पर आपका ब्राजील और छठे नंबर पर आपका ऑस्ट्रेलिया और सातवें नंबर पे हमारा प्यारा भारत है। अगर जनसंख्या के हिसाब से पूछा जाए तो वर्तमान में कौन है सर्वाधिक जनसंख्या किसकी है? तो भारत की है। नोट दिया इसमें, पुरानी एनसीईआरटी कक्षा आठ की भूगोल की पाठ्य पुस्तक देश और उनके निवासी भाग तीन में आकार की दृष्टि से चीन को संसार का तीसरा सबसे बड़ा देश बताया गया है। कथन दो भी असत्य है। भारत के उत्तर पश्चिम, उत्तर तथा उत्तर पूर्वी सीमा पर नवीन बलत वलित पर्वत आपका हिमालय स्थित है। ठीक है, भ्रंशोत पर्वत नहीं, आपका हिमालय। और हिमालय कैसा पर्वत है आपका? ये नवीन बल, वलित पर्वत है, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से क्षेत्रफल के आधार पर भारत का सबसे बड़ा एवं सबसे छोटा राज्य क्रमशः कौन सा है? सभी को पता होगा सबसे बड़ा कौन सा है? राजस्थान। और सबसे छोटा कौन सा है? गोवा है। ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। ये क्षेत्रफल के आधार पर है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, काफी बार प्रश्न बना है। आगे बढ़ते हैं। पुदुचेरी केंद्र शासित प्रदेश तीन राज्यों में फैला हुआ है। इसके विभिन्न जिलों और उनकी अवस्थितियों के संबंध में नीचे दिए गए युग्मों को सुमेलित कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, एक, दो और तीन, ये आपका तीनों सुमेलित हैं।
तो यमन जो है कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में। कराईकल तमिलनाडु और माहे केरल। तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाएगा। व्याख्या देख लेते हैं। देखिए ये सारे प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने क्लास नाइन्थ और टेंथ के ज्योग्राफी के प्रश्नों को कर लिया तो समझिए आपका ज्योग्राफी का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, और बुक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर ये आपने पूरा प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर लिया। उपयुक्त सभी युग्म आपका सुमेलित है। पुदुचेरी बंगाल की खाड़ी के पूर्व में स्थित एक केंद्र शासित प्रदेश है जो मुख्यतः चार बिना जुड़े हुए जिलों से मिलकर बना है। पुदुचेरी चार जिलों से मिलकर बना हुआ आपका कौन कौन से? पुदुचेरी, कराईकल, यमन और माही। यमन जो है कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में, और कराईकल आपका ये तमिलनाडु में, और माहे जो है ये अरब सागर केरल में स्थित है। ये ध्यान रखिएगा, पूछा जाता है ये। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से भारत के कौन से राज्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा के साथ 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 समुद्री सीमा को भी स्पर्श करते हैं? देखिए अगर आप जब भी ज्योग्राफी के प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे हो तो आप जो है मैप साथ में जरूर लेकर बैठिएगा। ठीक है, अगर आपके पास मैप की मैप की पुस्तक हो तो मैप की पुस्तक आप अपने पास रखिए, तब सॉल्व करिएगा। हालांकि निम्नलिखित में से भारत के कौन कौन से राज्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा के साथ समुद्री सीमा को भी स्पर्श करते हैं? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन डी दो और चार। ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाएगा, यानी आपका गुजरात हो जाएगा और आपका पश्चिम बंगाल, ये आपका समुद्री सीमा साझा करते हैं। ठीक है, ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, भारत की लंबाई उत्तर से दक्षिण की ओर पूर्व से पश्चिम की अपेक्षा अधिक है। करा है भारत की लंबाई उत्तर से दक्षिण की ओर पूर्व से पश्चिम की ओर की अपेक्षा अधिक है, सही बात है ये। दूसरा है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा को भारत का मानक याम्योत्तर माना गया है, ये बात सही है, मानक समय रेखा है, दोनों सही है। ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न उपयुक्त सॉरी व्याख्या देखते हैं। उपयुक्त दोनों कथन आपका सत्य है। भारत की उत्तर से दक्षिण तक की वास्तविक दूरी कितनी है? बत्तीस सौ चौदह। उत्तर से दक्षिण कितना है? बत्तीस सौ चौदह है। और पश्चिम से पूर्व कितना है? तो उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है। ठीक है, ये उत्तर से दक्षिण जो आपका अधिक है। गुजरात के अरुणाचल प्रदेश के स्थानीय समय में दो घंटे का अंतर है, अतः साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा को भारत का मानक समय रेखा माना गया है, जो उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर से होकर गुजरती है। आपको कहीं कहीं इलाहाबाद के नैनी में से भी मिलेगा। ठीक है, और साढ़े बयासी डिग्री को क्या कहा जाता है? मानक समय रेखा कहा जाता है। और ये भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है। ये पॉइंट्स भी आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से भारतीय राज्य चीन की सीमा को स्पर्श करते हैं? चीन की सीमा से कौन स्पर्श करते हैं? तो ऑप्शन डी उपयुक्त सभी, यानी जम्मू कश्मीर, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। देखिए ये सब प्रश्न बनते हैं एग्जाम में, तो आप इसको ध्यान से देखिएगा। अगला, चीन की सीमा को स्पर्श करने वाले भारतीय राज्य कौन से? जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और आ, कौन सा? अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य की तट रेखा जो है सबसे लंबी है? तो आपका हो जाएगा, सभी को पता है, गुजरात। ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। गुजरात की तटरेखा जो है सबसे लंबी है। अगर सबसे छोटी पूछा जाए तो गोवा की सबसे छोटी है। ठीक है, अगला प्रश्न है, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम राज्य की सीमाएं किस देश को छूती हैं? उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम राज्य की सीमाएं किस देश को छूती हैं? तो आपका नेपाल को छूती हैं। ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन सी। उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम की सीमाएं जो है नेपाल को छूती हैं। अगला है, निम्नलिखित में से किन राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है? बहुत कॉमन प्रश्न है, सभी एग्जाम में लगभग पूछा जाता है ये। तो आपका ऑप्शन डी, छत्तीसगढ़, मिजोरम, त्रिपुरा और राजस्थान। ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाएगा। कर्क रेखा किसे कहते हैं? तो आपका जो है साढ़े तेईस डिग्री जो अक्षांश है, उत्तरी अक्षांश है, उसे आपका क्या कहा जाता है? उसे कर्क रेखा कहा जाता है। और यह रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कितने राज्यों से? आठ राज्यों से होकर। क्रम भी ध्यान रखिए आपका, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, आठ राज्यों से गुजरती है। इसको पूछा जाता है तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, पाक जल संधि किन दो देशों के बीच अवस्थित है? पाक जल संधि किन दो देशों के बीच अवस्थित है? तो ऑप्शन बी भारत और श्रीलंका के बीच अवस्थित है। ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। भारत और श्रीलंका के बीच छोटा समुद्री रास्ता पाक जल संधि तथा मन्नार की खाड़ी अवस्थित है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, दूसरा चैप्टर है आपका, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, भारत का भौतिक स्वरूप। इससे बहुत सारे प्रश्न बनते हैं, तो आप देखिएगा पूरा। देखते हैं, पहला है, नीचे दिए गए कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़ें। पहला करा, भारतीय प्लेट गोंडवाना प्लेट से अलग होने के बाद दक्षिण की ओर प्रवाहित हुई, तो ये गलत है, दक्षिण की नहीं उत्तर की ओर। दूसरा, भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट की टक्कर के परिणाम स्वरूप हिमालय पर्वत का विकास हुआ, ये सही है आपका। ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी इसका करेक्ट आंसर होगा, केवल दो सही है। व्याख्या देखते हैं इसके बारे में, व्याख्या ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी आपका कंसेप्ट क्लियर होगा। भारतीय प्रायद्वीप भाग सबसे प्राचीन भूभाग गोंडवाना भूमि का हिस्सा था। किसका हिस्सा? गोंडवाना भूमि का। गोंडवाना भूमि भूभाग के विशाल क्षेत्र में भारत, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका तथा अंटार्कटिका के क्षेत्र शामिल हैं। गोंडवाना में कौन कौन शामिल पूछा जाता है? भारत आपका, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका तथा अंटार्कटिका के क्षेत्र इसमें आपका शामिल थे। देखिए पहले क्या था, अगर आपने वेगनर की थ्योरी पढ़ा होगा तो पहले आपका क्या था, ये आपका जो है इधर जल का क्षेत्र था, तो ये जल का क्षेत्र क्या, कौन सा, पैंथालासा था, पैंथालासा था। और बीच में आपका ये क्या था, पैंजिया था, यही स्थल क्षेत्र था ये पैंजिया। तो जब वह कुछ समय बाद जो है ये पैंजिया क्या हुआ था, टूट गया था। पैंजिया दो भागों में टूटा, तो आपका ये उत्तरी भाग क्या कहलाया, ये आपका अंगारा लैंड कहलाया था, अंगारा लैंड ये कहलाया था या लॉरेंसिया। और जो दक्षिण भाग था ये आपका गोंडवाना लैंड कहलाया था। तो गोंडवाना लैंड में आपका जो है भारत, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका और अंटार्कटिका इसमें आपके गोंडवाना लैंड में। बाकी यूरोप वगैरह, उत्तरी अमेरिका वगैरह ये आपका अंगारा लैंड के भाग हैं, पूछा जाता है, ध्यान रखिए। तो जब ये टूट गया पैंजिया, तो इसमें जो है बीच में और जो है किसका निर्माण हुआ, तो बीच में आपका टेथिस सागर का निर्माण हुआ, एक सागर का निर्माण हुआ जिसका नाम है टेथिस सागर। तो बाद में यही टेथिस सागर जो है हिमालय के रूप में, जहाँ टेथिस सागर जहाँ वर्तमान में हिमालय है, पहले यहाँ पे टेथिस सागर था, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं इसमें संवहनी धाराओं ने भूपर्पटी को अनेक टुकड़ों में विभाजित कर दिया और इस प्रकार भारत ऑस्ट्रेलिया की प्लेट गोंडवाना भूमि से अलग होने के बाद उत्तर दिशा की ओर प्रभावित होने लगी। उत्तर दिशा की ओर प्रवाह के परिणाम स्वरूप भारतीय प्लेट अपने से अधिक विशाल प्लेट यूरेशियन प्लेट से टकराई। भारतीय प्लेट जो है इधर से यूरेशियन प्लेट से टकराई। इस टकराव के कारण इन दोनों प्लेट के बीच टेथिस टेस टेथिस भू अभिनत के अवसादी चट्टान वलित होकर हिमालय पर्वतीय श्रृंखला के रूप में विकसित हो गए। यहाँ पे आपका टेथिस सागर था, तो ये जो है अवसादी चट्टान वलित होकर यहाँ पे जो इसकी वजह से किसका निर्माण, आपका हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ। हिमालय इसलिए कहा जाता है वलित पर्वत है, ठीक है। गोंडवाना भूमि प्राचीन विशाल महाद्वीप पैंजिया का दक्षिणी भाग, अभी हमने बताया दो भागों में टूटा था। आपका जो उत्तरी भाग था वो अंगारा लैंड था, दो दक्षिणी भाग, भाग था वो गोंडवाना लैंड था, ठीक है, जिसके उत्तर में अंगारा भूमि, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। भूवैज्ञानिक संरचना व शैल समूह की विभिन्नता के आधार पर भारत को किन किन भूवैज्ञानिक खंडों में विभाजित किया जाता है जो भौतिक लक्षणों पर आधारित है। तो आपका हो जाएगा इसका इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, एक, दो और तीन, यानी प्रायद्वीपीय खंड, हिमालय और अन्य अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वतमालाएं और सिंधु गंगा का मैदान। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी इसका सही जवाब हो जाएगा। भूवैज्ञानिक संरचना व शैल समूह की विभिन्नता के आधार पर भारत को तीन भू वैज्ञानिक खंडों में विभाजित किया जाता है जो लक्षणों पर आधारित है। प्रायद्वीपीय खंड है आपका, दूसरा आपका हिमालय और अन्य अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वतमालाएं, तीसरा आपका सिंधु गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान। ये ध्यान रखिएगा। ये आगे बढ़ते हैं।
भारत का प्रायद्वीपीय खंड मुख्यतः किन शैलों से बना है? इंपॉर्टेंट है। जो प्रायद्वीपीय भारत है अपना, ये दक्षिण वाला क्षेत्र जो है, विंध्याचल के नीचे वाला क्षेत्र, यानी तो यह पूछ रहा है किन शैलों से बना है, तो ये आपका ऑप्शन सी एक और तीन, यानी ग्रेनाइट और नीस से बना है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका सही जवाब हो जाएगा। भारत का प्रायद्वीपीय भाग मुख्यतः प्राचीन ग्रेनाइट व नीस से बना है। कैम्ब्रियन कल्प से यह भूखंड एक कठोर खंड के रूप में खड़ा और अपवाद स्वरूप पश्चिमी तट समुद्र में डूबा होने और कुछ हिस्से विवर्तनिकी क्रियाओं से परिवर्तित होने के उपरांत भी इस भूखंड के वास्तविक आधार तल पर प्रभाव नहीं पड़ा है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन कौन से क्षेत्र प्रायद्वीपीय खंड के भाग हैं? प्रायद्वीपीय खंड के भाग पूछ रहा है कौन कौन से हैं, तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। कौन कौन से? कार्बी एलोंग का पठार, देखिए ये पूछा जाता है, ये प्रायद्वीपीय खंड का भाग पूछ रहा है, तो आपका कार्बी एलोंग का पठार भी है, अरावली पर्वत श्रृंखला, थार का मरुस्थल भी है, मेघालय का पठार भी है आपका, छोटा नागपुर का पठार, ये सब किसके भाग है? तो ये आपका प्रायद्वीपीय पठार के भाग है। ठीक है, डिटेल देखते हैं। प्रायद्वीपीय पठार, प्रायद्वीपीय खंड के अंतर्गत उत्तर पूर्व में स्थित कार्बी एलोंग का पठार व मेघालय का पठार, अरावली पर्वत एवं थार का मरुस्थल तथा छोटा नागपुर के पठार इसमें आते हैं। मेजो श्रेणी जो है हिमालय पर्वत श्रेणी के अंतर्गत आता है, जो मेजो श्रेणी आपका हिमालय श्रेणी के अंतर्गत आता है, बाकी जो है ये आपका प्रायद्वीपीय खंड के भाग हैं। आगे बढ़ते हैं, भारतीय प्रायद्वीपीय क्षेत्र के संदर्भ में नीचे दिए कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? वही फिर पूछा है प्रायद्वीपीय क्षेत्र के बारे में, तो पहला करा प्रायद्वीपीय खंड की उत्तरी सीमा कटी फटी है, ये आपका सही है। प्रायद्वीपीय सीमा के जो खंड उत्तरी सीमा जो है कटी फटी है। दूसरा कह रहा आपका पश्चिमी बंगाल में मालदा, ये ध्यान रखिए, पश्चिम बंगाल में मालदा भ्रंश उत्तरी पूर्वी भाग में स्थित मेघालय व कार्बी एलांग पठार को छोटा नागपुर पठार से अलग करता है। पूछा जाता है मेघालय पठार को छोटा नागपुर पठार से जो अलग करता है कौन? तो मालदा गैप। ठीक है, प्रायद्वीपीय पठार कम ऊंची पहाड़ियों एवं चौड़ी घाटियों से बना, ये भी आपका सही है। प्रायद्वीपीय पठार में आपका ज्यादा ऊंची जो है पहाड़ियां नहीं है, ठीक है, और चौड़ी घाटियां हैं ये इसमें। ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाएगा। प्रायद्वीपीय खंड की उत्तरी सीमा क्या है? कटी फटी है, जो कच्छ से प्रारंभ होकर अरावली पर्वत पहाड़ियों के पश्चिम से गुजरती हुई दिल्ली तक और फिर यमुना व गंगा की समानांतर राजमहल की पहाड़ियों व गंगा डेल्टा तक जाती है। पश्चिम बंगाल में मालदा, ये ध्यान रखिएगा, उत्तर पूर्वी भाग में स्थित मेघालय व कार्बी एलांग पठार को छोटा नागपुर पठार से अलग करती है। प्रायद्वीपीय पठार आग्नेय तथा रूपांतरित शैल यानी ग्रेनाइट तथा नीस से जो है ये बनी हुई है और ये पहाड़ियाँ जो है कम ऊंची है और घाटी इसकी चौड़ी है। व्याख्या आप जरूर ध्यान सुनिएगा, इससे आपके कई सारे प्रश्न क्लियर होंगे। अगला, हिमालय पर्वत श्रृंखला के संदर्भ में नीचे दिए कथनों पर विचार कीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी हिमालय पर्वत श्रृंखला की भूवैज्ञानिक संरचना तरुण, दुर्बल और लचीली है। कैसी है? तो संरचना तरुण, दुर्बल और लचीली है। दूसरा है हिमालय पर्वत श्रृंखला वर्तमान समय में भी बहिर्जनित तथा अंतर्जनित बलों की अंतरक्रियाओं से प्रभावित है। ऑप्शन सी इसका सही जवाब, दोनों सही है। देखिए, कठोर एवं स्थिर प्रायद्वीपीय खंड के विपरीत जो हमारा प्रायद्वीपीय खंड है यानी प्रायद्वीपीय भारत है, वो आपका कैसा है? कठोर तथा स्थिर है। और उसके विपरीत हिमालय पर्वत की भूवैज्ञानिक संरचना क्या है? तरुण यानी कमजोर है, दुर्बल है और लचीली है। और हिमालय पर्वत श्रृंखला वर्तमान समय में बहिर्जनित तथा अंतर्जनित बलों की अंतरक्रियाओं से प्रभावित है। इसके परिणाम स्वरूप ही इनमें वलन, भ्रंश और क्षेप बनते हैं। ये इसका मतलब है कि जो है आज भी जो है इसमें परिवर्तन हो, हो रहा है। अगला बढ़ते हैं, हिमालय पर्वत अभी भी युवा अवस्था में है, इसका प्रमाण है। हिमालय पर्वत अभी भी क्या है? युवा अवस्था में, इसका प्रमाण क्या है? तो ऑप्शन डी, यानी आपका गॉर्ज, वी आकार की घाटियां, क्षिप्रकाएं और जलप्रपात इसके पर क्या है? प्रमाण है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाए। देखते हैं, हिमालय पर्वत श्रृंखला की उत्पत्ति विवर्तन की हलचलों से जुड़ी है। तेज बहाव वाली नदियों से अपरदित ये पर्वत अभी भी युवा अवस्था में है। गॉर्ज, वी आकार की घाटियां, क्षिप्रकाएं व जलप्रपात इत्यादि इसके क्या है? प्रमाण है। अगला है, नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पहला कह रहा है आपका, हिमालय पर्वत श्रृंखला का विस्तार पश्चिम पूर्व दिशा में सतलज नदी से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी तक है। देखिए, आपको ये कठिन लग रहा होगा जो कथन वाइज दिया आपको, आप कहेंगे कि बहुत हाई, हाई क्वेश्चन, हाई लेवल है, लेकिन ये हाई लेवल नहीं है, ये NCERT से पूरा लिया गया है। और ये जो जितने कथन है ये उतने जो है ये प्रश्न है, कभी-कभी डायरेक्ट प्रश्न बन जाते हैं, तो आप जो है इससे जो है डरिएगा मत, ठीक है, पूरा आप देखिएगा जरूर, ठीक है। हिमालय पर्वत श्रृंखला का विस्तार पश्चिमी पूर्व दिशा में सतलज नदी से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी तक है। और उसके बाद करा हिमालय पर्वत श्रृंखला की चौड़ाई पश्चिम से पूर्व की ओर घटती जाती है। तीसरा आपका हिमालय पर्वत श्रृंखला से पश्चिमी तल भाग की ऊंचाई में पूर्वी भाग की अपेक्षा अधिक विविधता पाई जाती है। इसमें असत्य यानी गलत कथन पूछा है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक और तीन इसमें आपका गलत है, ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। देखते हैं इसके बारे में। हिमालय पर्वत, देखिए ये आप जरूर देखिएगा, हिमालय पर्वत श्रृंखला है पश्चिम में से पूर्व दिशा में, देखिए पश्चिम से इधर से पूर्व दिशा में आपका पश्चिम में आपका कौन सा कौन सा सिंधु नदी, और इधर आपका पूर्व सबसे आप कौन सा ब्रह्मपुत्र नदी तक फैली हुई है। और प्रश्न में आपका सतलज दिया था तो आपका सिंधु से ही आपका ब्रह्मपुत्र, मैं प्रैक्टिस जब करवा रहा था किरण वगैरह के तो उसमें मैंने सारा बताया था। और हिमालय विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी है, इसकी चौड़ाई कश्मीर में 400 किलोमीटर एवं अरुणाचल प्रदेश में कितना है 150 किलोमीटर है। अर्थात पश्चिम से पूर्व की ओर हिमालय पर्वत श्रृंखला की चौड़ाई घटती जाती है, यानी इस साइड जो है पश्चिम की ओर क्या है चौड़ाई ज़्यादा है और इधर आते आते उसकी चौड़ाई क्या जाती है हिमालय की कम होती जाती है एवं ऊंचाई बढ़ती जाती है। पश्चिम भाग की अपेक्षा पूर्वी भाग में ऊंचाई में अधिक विविधता पाई जाती है। देखिए अगर कहा जाए कि चौड़ाई की बात करें तो चौड़ाई जो है पश्चिम भाग में है, ठीक है, अर्थात पश्चिम से पूर्व की हिमालय पर्वत श्रृंखला की चौड़ाई घटती जाती है एवं ऊंचाई बढ़ती है, और इधर आते हैं तो ऊंचाई बढ़ती जाती है, ठीक है। माउंट एवरेस्ट वगैरह आएंगे, इधर आएंगे आप तो नेपाल, कंचनजंगा, इसी साइड जो है हिमालय की ऊंची चोटियां हैं, तो ये भी ध्यान रखिएगा। पूर्व में आपका जो ऊंचाई बढ़ेगी और इधर आपका कम है, और इधर आपकी चौड़ाई ज़्यादा है और इधर आपकी चौड़ाई कम है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से हिमालय के किस भाग को आंतरिक हिमालय के नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन बी बृहद हिमालय या महान हिमालय, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारतीय उपमहाद्वीप के सबसे उत्तरी भाग में स्थित पर्वत श्रृंखला महान हिमालय या आंतरिक हिमालय या हिमाद्री हिमालय कहते हैं। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी। सबसे पहले कौन सा आता है आपका? ट्रांस हिमालय, उसके बाद का बृहद हिमालय होता है, इसे ही आपका हिमाद्री हिमालय कहा जाता है। उसके बाद का लघु हिमालय या मध्य हिमालय, और उसके बाद आपका शिवालिक श्रेणी होता है, ठीक है। और जो है ये बृहद हिमालय, इसे आपका आंतरिक हिमालय के नाम से भी जाना जाता है। ये पॉइंट्स भी आप ध्यान रखिएगा। अगला, महान हिमालय या आंतरिक हिमालय के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। महान हिमालय या आंतरिक उसी बात की वही बात कर रहा है के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पहला, हिमालय पर्वत श्रृंखला में यह सबसे अधिक सतत श्रृंखला है, सही है। हिमालय के इस भाग का क्रूड ग्रेनाइट से बना हुआ है, ये भी आपका सही है। इस श्रृंखला में गर्मी के कुछ महीनों में बर्फ की परत पूरी तरह पिघल जाती है, ये आपका गलत है। ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। हिमालय पर्वत श्रृंखला के सबसे उत्तरी भाग में स्थित पर्वत श्रृंखला को महान हिमालय या आंतरिक हिमालय कहते हैं, जो कि सबसे अधिक सतत श्रृंखला है। इसमें 6000 मीटर की औसत ऊंचाई वाले सर्वाधिक ऊंचे शिखर हैं, जैसे आपका माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा, नंगा पर्वत आपका इसी पे है। किस पे? महान हिमालय पर। इसे हिमाद्री हिमालय कहते हैं। महान हिमालय के वलय की प्रकृति असीमित है। हिमालय के इस भाग का क्रूड ग्रेनाइट से बना है। यह श्रृंखला हमेशा बर्फ से ढकी रहती है तथा इससे बहुत सी हिमानियाँ हिमानियों का प्रवाह होता है, इस कारण इसे हिमाद्री कहते हैं। यह हमेशा बर्फ से ढकी होती है, ठीक है। प्रश्न में दिया था कि कुछ समय के लिए, तो ये इसलिए वो गलत हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। हिमालय पर्वत श्रृंखला के निम्नलिखित में से कौन कौन से शिखर महान हिमालय या ग्रेट हिमालय में स्थित हैं? अभी हमने पढ़ा था ऑप्शन सी एक तीन चार पाँच, एक तीन चार और पाँच, यानी माउंट एवरेस्ट, धौलागिरी, नामचा बरवा, नंद नंदा पर्वत, ये आपका महान हिमालय में स्थित है। ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। बृहद हिमालय या के शिखर कौन सा? आपका कंचनजंगा जो सिक्किम में है, नंगा पर्वत आपका जम्मू कश्मीर में, नंदा देवी आपका उत्तराखंड में, और नामचा बरवा आपका, नामचा बरवा कहाँ हो जाएगा? दक्षिणी तिब्बत में। ये सब भारत में स्थित है। और नेपाल की बात करें यहाँ पे, नेपाल में आपका कौन सा है? माउंट एवरेस्ट जो विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है। उसके बाद आपका मकालू हो जाएगा, उसके बाद धौलागिरी, अन्नागिरी और गुरला मंदता, ये आपका नेपाल में स्थित है, ठीक है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका सही जवाब हो जाएगा।
केटू आपका जो है ट्रांस हिमालय में है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं मध्य हिमालय या लघु हिमालय पर्वत श्रृंखला की हैं? कौन सी विशेषताएं मध्य हिमालय या लघु हिमालय की? अब उसके बाद अब, अब तक हम बात कर रहे थे किसकी, महान हिमालय की। अब हम लघु हिमालय की बात करेंगे। यह हिमालय पर्वत श्रृंखला सबसे अधिक असतत है, सही है, ये सबसे क्या है, असतत है। दूसरा आपका कह रहा है कि यह पर्वत श्रृंखला का निर्माण मुख्यतः अत्यधिक संपीड़ित तथा परिवर्तन शैलों से हुआ है, तो ये भी आपका सही हो जाएगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए इसका करेक्ट, एक और दो। दून इस पर्वत क्षेत्र की प्रमुख विशेषता, ये गलत है। डिटेल देखते हैं। महान हिमालय या आंतरिक हिमालय के दक्षिण में स्थित पर्वत श्रृंखला जिसे मध्य हिमालय या लघु हिमालय कहते हैं। पहले मैंने बताया था ना, उसके पहले ट्रांस, उसके बाद मध्य हिमालय, उसके नीचे आपका कौन सा हिमालय है, तो लघु हिमालय स्थित है। सबसे अधिक असतत है यह पर्वत श्रृंखला हिमाचल या निम्न हिमालय के नाम से भी जाने जाते हैं, इसे हिमाचल हिमालय भी कहा जाता है। इन श्रृंखलाओं का निर्माण मुख्यतः अत्यधिक संपीड़ित तथा परिवर्तित शैलों से हुआ है। दून शिवालिक पर्वतीय श्रृंखला में पाए जाते हैं, ना कि मध्य हिमालय या लघु हिमालय की पर्वत श्रृंखला में। दून किसमें पाए जाते हैं, शिवालिक पर्वत श्रृंखला में। ये ध्यान रखिएगा, पूछा जाता है ये। आगे बढ़ते हैं, लघु हिमालय या हिमाचल हिमालय के अंतर्गत कौन से पर्वत श्रृंखला है? लघु हिमालय या वही हिमाचल हिमा, हिमाचल हिमालय, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक, दो और तीन। यानी कौन कौन सा, धौलाधर, पीर पंजाल और महाभारत। ये आपका किसमें है, ये आपका लघु हिमालय में है। ठीक है, ये सब प्रश्न बनते हैं। ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। डिटेल देखते हैं। पीर पंजाल, पीर पंजाल, धौलाधर एवं महाभारत पर्वत श्रृंखला लघु हिमालय या हिमाचल हिमालय में स्थित। लघु हिमालय को ही आपका हिमाचल हिमालय कहा जाता है। पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला सबसे लंबी या लंबी तथा सबसे महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखला है, जबकि धौलाधर सबसे दक्षिणी पर्वत श्रृंखला है। पीर पंजाल रेंज में बनिहाल दर्रा, बनिहाल दर्रा कहाँ पे, जम्मू कश्मीर को श्रीनगर से जोड़ता है और इस दर्रा में बनाई गई सुरंग जो जवाहर सुरंग है। और उत्पत्ति एवं संरचना की दृष्टि से जास्कर श्रेणी जो है ये किसका भाग है, तो ये आपका बृहद हिमालय का भाग है, यानी जो महान हिमालय है उसका भाग है आपका कौन सा, जास्कर श्रेणी। बाकी पीर पंजाल, धौलाधर और महाभारत ये आपका लघु हिमालय का है। अगला प्रश्न है, विश्व प्रसिद्ध कांगड़ा एवं कुल्लू घाटी स्थित है। इंपॉर्टेंट है, कांगड़ा एवं कुल्लू घाटी ऑप्शन डी मध्य हिमालय या लघु हिमालय में स्थित है। ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाएगा। मध्य हिमालय या लघु हिमालय, इसे आपका कौन सा हिमालय कहा जाता है, इसे हिमाचल हिमालय भी आप कहते हैं। में हिमाचल के कांगड़ा एवं कुल्लू की घाटियां स्थित हैं। इस क्षेत्र में पहाड़ी नगरों के लिए जाना जाता है। कहाँ पे है कांगड़ा या कुल्लू, तो ये आपका हिमाचल प्रदेश में है। मसूरी, नैनीताल एवं रानीखेत जैसे पर्यटक स्थल भी लघु हिमालय के अंतर्गत आते हैं। ये भी आपका किसके अंतर्गत, तो ये आपका लघु हिमालय या मध्य हिमालय के अंतर्गत आता है।
अगला शिवालिक, अब हम देखिए दो हम पढ़ चुके हैं, पहले तो हम महान हिमालय पढ़े प्रश्नों को, उसके प्रश्नों को, उसके बाद हम मध्य हिमालय के प्रश्नों को पढ़े, अब हम पढ़ेंगे शिवालिक के बारे में। ठीक है, इसके नीचे शिवालिक है। शिवालिक पर्वत श्रृंखला के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पहला करा है, हिमालय की सबसे बाहरी पर्वत श्रृंखला को शिवालिक श्रेणी कहता है। सही बात है, सबसे बाहरी जो सबसे नीचे है वो आपका कौन सा शिवालिक है। ये पर्वत श्रृंखला असंपीड़ित अवसादों से बनी है, ये भी आपका सही है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक और दो दोनों सही है। हिमालय के सबसे बाहरी पर्वत श्रृंखला को शिवालिक कहा जाता है। इसकी चौड़ाई कितनी है? 10 से 50 किलोमीटर तथा ऊंचाई 900 से 1100 मीटर इसकी ऊंचाई है। ये पर्वत श्रृंखलाएं उत्तर में स्थित मुख्य हिमालय यानी महान हिमालय की श्रृंखलाओं से नदियों द्वारा लाए गए असंपीड़ित अवसादों से बनी है। ये घाटियां बजरी तथा जलोढ़ की मोटी परत से ढकी हुई हैं। ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, निम्न हिमा, हिमा, निम्न हिमाचल तथा शिवालिक के बीच स्थित लंबवत घाटी को कहते हैं। यानी निम्न हिमाचल मतलब ये आपका लघु हिमालय की बात कर रहा है या मध्य हिमालय की बात कर रहा है, और शिवालिक के बीच लंबवत घाटी कौन सी है? तो आपका दून है। अभी हमने पीछे पढ़ा था, ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। निम्न हिमाचल या तथा शिवालिक के बीच स्थित लंबवत घाटी को दून के नाम से जाना जाता है, जैसे आपका देहरादून, कोटली दून, पाटली दून आदि। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पश्चिम से पूर्व, पश्चिम यानी इधर पश्चिम से पूर्व कह रहा है, से पूर्व तक स्थित हिमालय क्षेत्रों से संबंधित दी गई सूची और सूची टू को मिला, वन और टू को मिलाना है। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, एक मिनट, ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर, यानी ए का चार, बी का तीन, ए का चार हो जाएगा। पंजाब हिमालय की बात करें, देखिए हिमालय को चार भागों में बांटा गया है नदियों के अकॉर्डिंग। पंजाब हिमालय की बात करें तो पंजाब हिमालय आपका सिंधु और सतलज नदी के बीच आपका कौन सा है? सिंधु और सतलज के बीच आपका पंजाब हिमालय है। उसके बाद आपका आता है कुमायूं हिमालय, तो कुमायूं हिमालय जो है आपका हो जाएगा सतलज और काली के बीच, सतलज और काली के बीच कौन सा आपका हिमालय? कुमायूं हिमालय। उसके बाद आपका आता है नेपाल हिमालय, तो नेपाल हिमालय किसके बीच स्थित है? तो ये आपका काली तथा तिस्ता, काली तथा तिस्ता के बीच आपका नेपाल हिमालय। और उसके बाद असम हिमालय आता है, तिस्ता तथा दिहांग, यानी ब्रह्मपुत्र, तिस्ता और दिहांग के बीच स्थित जो हिमालय है उसे क्या कहते हैं? असम हिमालय। चार भागों में, पहला आपका पंजाब हिमालय, सतलज तथा सिंधु नदी, दूसरा आपका कौन सा? कुमायूं हिमालय, तीसरा आपका नेपाल हिमालय, चौथा आपका असम हिमालय। बहुत इंपॉर्टेंट है, मिलान करने के लिए अक्सर ये पूछा जाता है, ये इन्हीं सबसे प्रश्न बनते हैं। ठीक है, बस वही है, इसमें उसी की बात कर रहा है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणियां कश्मीर हिमालय के अंतर्गत आती हैं? कौन सी पर्वत श्रेणियां कश्मीर हिमालय के अंतर्गत आती हैं? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। आपका काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और पीर पंजाल, ये सब आपका कश्मीर हिमालय के अंतर्गत आती हैं। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और पीर पंजाल कश्मीर हिमालय की पर्वत श्रेणियां हैं। कश्मीर हिमालय का उत्तर पूर्वी भाग जो बृहद हिमालय और काराकोरम श्रेणियों के बीच स्थित है, एक ठंडा मरुस्थल है। आगे बढ़ते हैं। विश्व प्रसिद्ध कश्मीर घाटी और डल झील अवस्थित है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, कश्मीर घाटी और डल झील अवस्थित है कहाँ पे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसका सही जवाब हो जाएगा। बृहद हिमालय और पीर पंजाल के बीच स्थित है ये, ऑप्शन ए इसका सही जवाब। ऐसे ही प्रश्न बनते हैं तो आप लोग कंफ्यूज होते हैं इसमें। बृहद हिमालय और पीर पंजाल के बीच विश्व प्रसिद्ध कश्मीर घाटी और डल झील जो झेलम नदी पर स्थित है, वहाँ पर स्थित है। और दक्षिण एशिया की महत्वपूर्ण हिमानी नदियाँ बाल्टोरो और सियाचिन भी इसी प्रदेश में स्थित है, ये ध्यान रखिएगा। जबकि कुल्लू घाटी हिमाचल प्रदेश में धौलाधार और पीर पंजाल के बीच, कुल्लू घाटी कहाँ? धौलाधार और पीर पंजाल के बीच में स्थित है। और ये जो है आ, कौन सी हिमानी नदियाँ आपका बाल्टोरो और सियाचिन, ये भी आपका कहाँ पे? बृहद हिमालय और पीर पंजाल के बीच इसमें स्थित है। अगला प्रश्न है, दर्रा दिया और पर्वत श्रेणियाँ दिया है, इंपॉर्टेंट है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी एक का आपका पहला जोजिला हो जाएगा आपका बृहद हिमालय, बनिहाल हो जाएगा आपका पीर पंजाल, और फोटूला हो जाएगा आपका सी का दूसरा है जास्कर श्रेणी में, और खारदुंगला हो जाएगा आपका लद्दाख श्रेणी में। इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा, ये दर्रे हैं, पूछा जाता है। ये पर्वत श्रेणी दिया वही है बृहद हिमालय जोजिला जो श्रीनगर को लेह व लद्दाख से जोड़ता है, पीर पंजाल बनिहाल जम्मू कश्मीर को श्रीनगर से जोड़ता है, जास्कर के आपके आपका फोटला और लद्दाख खारदुंगला। ठीक, अगला कश्मीर हिमालय में हिमनद चिकनी मिट्टी के मोटे निक्षेप तथा दूसरे पदार्थों का हिमोढ़ के रूप में जमाव को कहा जाता है, तो आपका उसे करेवा कहा। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। कश्मीर हिमालय में हिमनद चिकनी मिट्टी के मोटे निक्षेप तथा दूसरे पदार्थों का हिमोढ़ के रूप में जमाव को क्या कहा जाता है? इसे करेवा कहा जाता है। और करेवा जो है ये केसर के लिए बहुत उपयोगी होती है, केसर के लिए इस यहाँ पे केसर की खेती की जाती है, ये अक्सर पूछा जाता है करेवा मिट्टी। ठीक है, अगला है कश्मीर हिमालय की झीलों के संदर्भ में कौन सा युग्म युग्म सुमेलित है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं ऑप्शन ए, यानी केवल एक और तीन। डल झील यह आपका मीठे पानी की झील है, और तीसरा आपका पैंगोंग झील सो झील ये आपका खारे पानी की झील है। ठीक है, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर। वुलर झील आपका जो है ये मीठे पानी की झील है, ये मीठे की है ये। ठीक है, देखते हैं इसके बारे में। कश्मीर हिमालय में कुछ महत्वपूर्ण झीलें अवस्थित हैं। मीठे पानी की झील आपका डल झील है और वुलर झील है। खारे पानी की कौन सी है आपका? पोंगो पोंगसो और सोमरीरी झील, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से किस नदियों को के अपवाह क्षेत्र का संबंध कश्मीर हिमालय से? कश्मीर हिमालय से करा कौन सी नदी निकलती है? तो ये आपका ऑप्शन सी, एक दो और चार, यानी झेलम है। अपवाह अपवाह क्षेत्र पूछा है या नहीं जो बहती है जहाँ पे, तो आपका झेलम नदी और दूसरा आपका चेनाब, चौथा आपका सिंधु नदी हो जाएगा। ये आपका कहाँ पे बहती है? तो कश्मीर हिमालय के क्षेत्र में। ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। अलग कश्मीर हिमालय के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। कश्मीर हिमालय के बारे में कह रहा है यहाँ पे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी सत्य पूछ रहा है इसमें। जम्मू और कश्मीर की राजधानी श्रीनगर चेनाब के किनारे स्थित है। दूसरा, उस क्षेत्र में उत्तर में अनुदैर्ध्य घाटियां पाई जाती है। और तीसरा है डल श्रीनगर में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, केवल तीन इसमें सही है। जम्मू और कश्मीर की राजधानी श्रीनगर झेलम नदी के स्थित है, ठीक है, झेलम नदी के किनारे स्थित है, चेनाब नदी के किनारे नहीं। कश्मीर घाटी में झेलम नदी का विसर्पी बहाव रोचक है। वर्तमान डल झील झेलम नदी का ही, ही, का ही हिस्सा है जो कि श्रीनगर में अवस्थित है। कश्मीर घाटी में झेलम नदी युवा अवस्था में बहती है, तथापि नदी स्थल रूप के विकास में प्रौढ़ावस्था में निर्मित होने वाली विशिष्ट आकृति विसर्पों का निर्माण करती है। प्रदेश के दक्षिण भाग में अनुदैर्ध्य घाटियां पाई जाती हैं जिन्हें दून कहा जाता है। जिस इनमें आपका जम्मू दून और पठानकोट दून प्रमुख है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है ये। आगे बढ़ते हैं हम। ये प्रश्न में आपका उत्तर में दिया था और लेकिन ये किसमें कहाँ पे दक्षिण में पाई जाती है, दक्षिण भाग में। अला हिमाचल और उत्तराखंड हिमालय के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। हिमाचल और उत्तराखंड हिमा, हिमालय की बात कर रहा है यहाँ पे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एक दो और तीन, यानी आपका तीनों सही है। पहला, हिमालय का यह हिस्सा पश्चिम में रावी नदी और पूर्व में काली घाट काली नदी के बीच स्थित है, ये सही है। दूसरा, यह भारत के दो मुख्य नदी तंत्रों सिंधु और गंगा द्वारा अपवाहित है, ये भी सही है। इस क्षेत्र की महत्वपूर्ण स्थलाकृतियां शिवालिक और कौन सी है, दून है, ये भी आपका सही है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला, हिमाचल और उत्तराखंड हिमालय में किन नदियों का अपवाह क्षेत्र है? हिमाचल और उत्तराखंड में तो आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, एक दो चार पाँच, एक दो चार और पाँच, ठीक है, ऑप्शन डी। और जो झेलम ये आपका ये अभी हमने पीछे पढ़ा था, ये कश्मीर हिमालय के क्षेत्र में बहती है, ठीक है, ये सब आपका और जो है आपका हिमाचल और उत्तराखंड में आपका ये सब बहती है, ठीक। आगे बढ़ते हैं।
हिमालय के तीनों मुख्य पर्वत श्रृंखलाएं यानी बृहद हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक श्रेणी हिमालय के किस खंड में अवस्थित है? तो ये आपका ऑप्शन सी हिमाचल और उत्तराखंड हिमालय। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका सही जवाब हो जाएगा। हिमालयों की, हिमालय की तीनों मुख्य पर्वत श्रृंखलाएं बृहद हिमालय, लघु हिमालय, जिन्हें हिमाचल में धौलाधार और उत्तराखंड में नाग टिब्बा कहा जाता है, और उत्तर दक्षिण में फैली शिवालिक श्रेणी हिमाचल और उत्तराखंड हिमालय में स्थित है। महत्वपूर्ण पर्वत नगर जैसे आपका धर्मशाला, मसूरी, अल्मोड़ा, लैंसडाउन और रानीखेत इसी क्षेत्र में स्थित है। ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध फूलों की घाटी निम्न में से किस पर्वतीय क्षेत्र में स्थित है? फूलों की घाटी जो है किस पर्वतीय क्षेत्र में? ऑप्शन बी या उत्तराखंड में स्थित है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट भी करें। अगर आपने, मैं गारंटी देता हूं, अगर आपने जो है इसको पूरा सॉल्व कर लिया है तो आपका भारत के भूगोल से आपके कोई प्रश्न जो है गलत नहीं होंगे। इससे आपके सारे प्रश्न इससे बाहर तो बिल्कुल नहीं पूछे जाएंगे, क्योंकि इसमें जो है इतने सारे दिए गए हैं, इतने प्रश्न दिए हैं और वो भी डिटेल में दिए गए हैं। तो आप जो मैं डिटेल पढ़ रहा हूँ उसको भी आप ध्यान से सुनिएगा, उससे भी प्रश्न, कई सारे प्रश्न आपके क्लियर होते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध फूलों की घाटी निम्न में से किस पर्वतीय क्षेत्र में स्थित है? ऑप्शन बी उत्तराखंड में। ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाए। फूलों की घाटी उत्तराखंड हिमा, हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में स्थित है। गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ और हेमकुंड साहिब भी इसी इलाके में स्थित है। आप लोग कह रहे थे कि डिटेल मत पढ़िए, लेकिन डिटेल पढ़ने से आपके इस कॉन्सेप्ट जो है क्लियर हो जाएगा और डिटेल से भी आपके बहुत सारे प्रश्न हैं उसमें। ठीक है, हिमा हिमालय पर्वत क्षेत्र में बुग्याल शब्द किसको निरूपित करता है? बुग्याल शब्द किसको? ऑप्शन सी ऊंचाई पर स्थित घास के मैदान को कहा जाता है बुग्याल। ऑप्शन सी हिमालय यानी उत्तराखंड हिमालय की ऊंचाई पर स्थित घास के मैदान को बुग्याल कहा जाता है। ये डायरेक्ट प्रश्न बनता है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला, दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय के संदर्भ में यहाँ पे पूछ रहा है, तो ऑप्शन सी इस क्षेत्र में तेज बहाव वाली तीस्ता नदी बहती है और यह क्षेत्र आर्किड के लिए जाना जाता है। दोनों सही है। दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय के पश्चिम में नेपाल हिमालय और पूर्व में भूटान हिमालय का विस्तार है। यह एक छोटा परंतु हिमालय का बहुत महत्वपूर्ण भाग है। यहाँ बहुत तेज बहाव वाली तीस्ता नदी बहती है और कंचनजंगा जैसी ऊंची पर्वत चोटियां और गहरी घाटियां पाई जाती हैं। सिक्किम और दार्जिलिंग हिमालय अपने रमणीय सौंदर्य, वनस्पति जात और प्राणीजत एवं आर्किड के लिए जाना जाता है। अगला है, दुआर स्थलाकृतियां पाई जाती हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट, अभी हमने पछा पीछे पढ़ा था बुग्याल, अब हम दु, दुआर, तो आपका दुआर अब क्या होता है? ऑप्शन बी दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय में। ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय की बाकी हिमालयी क्षेत्र से भिन्न है क्योंकि यहाँ दुआर स्थलाकृतियाँ पाई जाती हैं, जिसका उपयोग चाय बागान के लिए किया जाता है।
अगला है मोनपा, डफला, अबोर, मिसमी, निसी और नागा है। मोनपा, डफला, अबोर, मिसमी, निसी और नागा है। ऑप्शन बी ये आपका उत्तर पूर्वी भारत की जनजाति है। ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन बी। मोनपा, डाफला, ओबोर, मिसमी जो नागा है, इनमें से ज़्यादातर जनजातियां झूम खेती करती हैं, जिसे आप क्या कहते हैं, स्थानांतरित कृषि कहते हैं या स्लैश और बर्न कृषि भी इसे कहा जाता है। ठीक है, यह क्षेत्र जैव विविधता में धनी है, जिसका संरक्षण देश समुदाय ने किया है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं अरुणाचल हिमालय से संबंधित हैं? अब हम अरुणाचल यानी अब हम उत्तर पूर्व की तरफ बढ़ रहे हैं। अरुणाचल हिमालय की पर्वत श्रेणियां तेज बहती और गहरे गार्ज बनाने वाली नदियों द्वारा विच्छेदित होती हैं। दूसरा कह रहा है आपका यही यहाँ की नदियां बहुत से जलप्रपात बनाती हैं। तीसरा कह रहा है यहाँ पे यहाँ का क्षेत्रीय व्यापार दुआर क्षेत्रों से होकर किया जाता है। तो ये आपका ऑप्शन डी, तीनों जो है आपका सही है, ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाएगा। देखिए डिटेल पढ़ते हैं। अरुणाचल हिमालय पश्चिम में भूटान हिमालय से लेकर पूर्व में दीफू दर्रे तक फैला है। पर्वत श्रेणी की समान दिशा दक्षिण पूर्व से उत्तर पूर्व है। ये पर्वत श्रेणियां उत्तर से दक्षिण में बहती हुई और गहरे गहरे गार्ज वाली नदियों द्वारा विच्छेदित होती हैं। नामचा बरवा को पार करने के बाद ब्रह्मपुत्र नदी एक गहरी गार्ज बनाती है। देखिए पूछा जाता है जो ये ब्रह्मपुत्र नदी है ये आपका नामचा बरवा से जो है भारत में प्रवेश करती है, वहाँ गार्ज बनाती है। ये कामेंग सुबनसिरी, ये नामचा बरवा आपका जो है ये कहाँ पे है, अरुणाचल प्रदेश में है। कामेंग, सुबनसिरी, दिहांग, दिबांग और लोहित यहाँ की प्रमुख नदियां हैं। ये बारहमासी नदियां हैं तथा बहुत से जलप्रपात बनाती हैं, इसलिए यहाँ जल विद्युत उत्पादन की क्षमता काफ़ी है। ये सब जो है दिहांग वगैरह दिबांग ये आपका ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। उबड़ खाबड़ स्थलाकृतियों के कारण यहाँ पर विभिन्न घाटियों के बीच परिवहन जुड़ाव लगभग नाम मात्र है, इसलिए अरुणाचल प्रदेश असम सीमा पर स्थित दुआर क्षेत्र होकर ही यहाँ कारोबार किया जा सकता है। अगला प्रश्न है, पूर्वी हिमालय पहाड़ियों के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूर्वी हिमालय की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो आपका पहला कर आपका हिमालय पर्वत के इस भाग में पहाड़ियों की दिशा पश्चिम से पूर्व है। दूसरा आपका ये पहाड़ियां मजबूत बलुआ पत्थर जो अवसादी शैल है से बनी है। कौन सा कथन सत्य है? तो ऑप्शन बी केवल दो इसमें आपका सत्य है, ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए हिमालय पर्वत श्रृंखला के पूर्वी भाग में स्थित पहाड़ियों की दिशा उत्तर से दक्षिण है। कैसी है? उत्तर से आपका दक्षिण है, इसमें दिया है।
ये पहाड़ियाँ उत्तर पूर्वी राज्यों से होकर गुजरती हैं तथा मजबूत बलुआ पत्थर जो अवसादी शैल से बनी है, ये घने जंगलों से ढकी हैं तथा अधिकतर समानांतर श्रृंखला एवं घाटियों के रूप में फैली हुई हैं। अगला प्रश्न है, हिमालय पर्वत श्रृंखला की पूर्वी पहाड़ियों का उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम। हिमालय पर्वत श्रृंखला की पूर्वी पहाड़ियों का उत्तर से दक्षिण क्रम पूछ रहा है यहाँ पे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो ये पूर्वी पहाड़ियां हैं, ये आपका पूछ रहा है उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण क्रम पूछ रहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पटकाई बुम, नागा पहाड़ी, मणिपुर पहाड़ी और मिजो पहाड़ी। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हिमालय पर्वत श्रृंखला की पूर्वी पहाड़ियों का उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम है आपका पटकई बुम, नागा पहाड़ियाँ, मणिपुर पहाड़ी और मिजो या लुसाई पहाड़ियाँ। यह नीची पहाड़ी क्षेत्र है जहाँ ज़्यादातर पहाड़ियाँ छोटे बड़े नदी नालों द्वारा होत अलग होती हैं। ठीक है, ये पहाड़ियाँ आपका उत्तर से दक्षिण है, जो पूर्व में हिमालय पहाड़ी पहाड़ी हैं, अब ये आपका उत्तर से दक्षिण। बाकी इधर वाले जो थी अभी हमने पढ़ा था वो कैसी थी, तो पूर्व से पश्चिम या पश्चिम से पूर्व, पश्चिम से पूर्व थी। आगे बढ़ते हैं। बराक नदी किन राज्यों की एक महत्वपूर्ण नदी है? बराक नदी इंपॉर्टेंट है ये, ऑप्शन बी मणिपुर और मिजोरम की है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मणिपुर की पहाड़ियों से निकलने वाली बराक नदी मणिपुर और मिजोरम की मुख्य नदी है। बराक नदी मेघना नदी की एक सहायक नदी है। मणिपुर के पूर्वी भाग में बहने वाली नदियां चिंदविन नदी की सहायक नदियां हैं, जो म्यांमार में बहने वाली इरावदी नदी की एक सहायक नदी है। सारे पॉइंट्स आप ध्यान रखिएगा। अगला, उत्तर पूर्व में, उत्तर पूर्व के किस राज्य को मोलेसिसिन बेसिन, मोलेसिस बेसिन कहा गया है? मोलेसिस बेसिन कहा गया है किसे? ऑप्शन बी मिजोरम को कहा गया है। ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाए। उत्तर पूर्वी राज्य मिजोरम को मोलेसिस बेसिन कहा जाता है, जो मृदुल और असंगठित चट्टानों से बना है। इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, मिलान करना है, सूची वन और सूची टू दिया है। एक तरफ जो है पर्वत दिए हैं, दूसरी तरफ राज्य दिए हैं। कंचनजंगा आप सभी को पता है कहाँ पे, सिक्किम में स्थित है। कंचनजंगा कहाँ पे, सिक्किम में स्थित है। नंदा देवी आपका उत्तराखंड में है। और मकालू कहाँ पे है, तो मकालू आपका नेपाल में है। और नांगा पर्वत आपका कहाँ है, तो जम्मू कश्मीर में है। ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिक्किम में कंचनजंगा, उत्तराखंड में नंदा देवी या बद्रीनाथ कामेत, और नेपाल में आपका धौला गिरी, अन्नपूर्णा, मकालू है। जम्मू कश्मीर में आपका नंगा पर्वत है। अगला है मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हिमालयी क्षेत्रों में निवास करने वाली जनजातियों में से कौन सी जनजाति सुमेलित नहीं है? तो लेप्चा आपका सिक्किम में सुमेलित है, भूटिया ये भी ये भी आपका सिक्किम पाई जाती है, झारखंड नहीं। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। बाकी डाफला ये अरुणाचल प्रदेश में, गद्दी आपका हिमाचल प्रदेश में पाई जाती है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा।
बृहद हिमालय की घाटियों में भेट भोटिया जनजाति के लोग रहते हैं। ये खाना प्रदेश लोग हैं जो ग्रीष्म ऋतु में बुग्याल ऊंचाई पर स्थित घास के मैदान होता है, अभी हमने पीछे पढ़ा था, में चले जाते हैं और शीत ऋतु में घाटियों में लौट आते हैं। डाफला जनजाति अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती है। हिमालय हिमा हिमालय पर्वत श्रृंखला की धौलाधार श्रेणी में ऊंचाई वाले स्थानों पर गद्दी जनजाति निवास करती है और गद्दी अपने आप को गढ़वा राजस्थान के शासकों का वंशज मानती है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। दर्रा दिया है और राज्य दिया है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें इसमें पूछा आपका सुमेलित नहीं है, इस पर जरूर ध्यान दीजिएगा आप लोग, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन डी। लिपुलेख जो है अरुणाचल प्रदेश में नहीं है, तो लिपुलेख कहाँ पे है आपका? ये उत्तराखंड में है। शिपकिला आपका हिमाचल प्रदेश में है और नाथुला सिक्किम में, नेती दर्रा आपका ये उत्तराखंड में, लिपुलेख भी आपका उत्तराखंड में है। अगला प्रश्न है, उत्तरी मैदान के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। देखिए इसमें जो है पूरा आपका थ्योरी पूरा कंप्लीट है, आपका थ्योरी के साथ साथ प्रश्न भी तैयार हो रहे हैं इसमें। ठीक है, उत्तरी मैदान के संदर्भ में नीचे दिए कथनों पर विचार कीजिए, तो आ जाएगा इसमें उत्तरी मैदान मूलतः एक भू अवनति गर्त है। दूसरा आपका यह मैदान लेटराइट मृदा से बना है, ऑप्शन ए, ए इसका करेक्ट आंसर, लेटराइट मृदा से नहीं बना है, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। देखिए भारत का उत्तरी मैदान मूलतः भू अभिनति गर्त है, जिसका निर्माण मुख्य रूप से हिमालय पर्वत निर्माण प्रक्रिया के तीसरे चरण के लगभग 6.4 करोड़ वर्ष पहले हुआ था। टेथिस सागर के हिमालय के रूप में ऊपर उठने, अभी हमने पीछे बताया था टेथिस सागर जो है इसके ऊपर उठने से हिमालय का निर्माण हुआ तथा प्रायद्वीपीय पठार के नीचे धंसने के परिणाम स्वरूप यह बड़ी नदी बड़ी द्रोणी का निर्माण हुआ। समय के साथ यह बेसिन उत्तर के पर्वतों एवं दक्षिण के प्रायद्वीप पठारों से बहने वाली नदियों के अवसादी निक्षेपों द्वारा धीरे धीरे भर गया। इस प्रकार जलोढ़ निक्षेपों से निर्मित एक विस्तृत समतल भूभाग है ये। देखिए ये मैदान के बारे में बात कर रहा है यहाँ पे, उत्तरी मैदान। उत्तरी मैदान जो है ये आपका किससे किससे बना है? तो लेटराइट मिट्टी से नहीं, आपका जलोढ़ मिट्टी से बना है। जो नदियां वगैरह आपका जो है निक्षेप की है अवसाद, उसी से बना है आपका उत्तरी मैदान। ठीक है, ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी इसका, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पहला सही है, दूसरा गलत है। आगे बढ़ते हैं, भारत का उत्तरी मैदान किन नदी प्रणालियों के द्वारा बना है? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी। उत्तरी मैदान में कौन कौन सी नदी है? मुख्यतः यही गंगा, सिंधु एवं ब्रह्मपुत्र। ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। भारत का उत्तरी मैदान तीन प्रमुख नदियों प्रणाली यानी सिंधु, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र तथा इनके सहायक नदियों से बना हुआ है। यह मैदान जलोढ़ मृदा से बना है। अभी हमने पढ़ा लाखों वर्षों में हिमालय के गिरिपाद में स्थित बहुत बड़े बेसिन द्रोणी में जलोढ़ों का निक्षेप हुआ।
जिससे यह उपजाऊ मैदान का निर्माण हुआ, यानी अवशोधक जो अवसाद है नदियों द्वारा लाई है, लाया जाता था, उसके द्वारा इसका निर्माण हुआ है। अगला प्रश्न है, कथन दिया और कारण दिया है। पहला करा, उत्तरी पर्वतों से निकलने वाली नदियां निचले भागों में नदी द्वीपों का निर्माण करती हैं। कारण है, उत्तरी पर्वतों से निकलने वाली नदियों के निचले भाग में ढाल तीव्र होने के कारण नदी का बहाव तेज हो जाता है। तो आपका ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए सही है किंतु आर गलत है। अब इसके बारे में हम व्याख्या देखते हैं। उत्तरी पर्वतों से आने वाली नदियां निक्षेपण कर कार्य में लगी हैं। नदी के निचले भाग में ढाल क्रम होने के कारण नदी की गति कम हो जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप जो है नदी द्वीपों का निर्माण होता है। ब्रह्मपुत्र नदी घाटी का मैदान नदी द्वीप और बालू रोधिकाओं की उपस्थिति के लिए जाना जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली द्वीप किस नदी पर? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, माजुली द्वीप किस नदी पर? आपका ब्रह्मपुत्र नदी। ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। ब्रह्मपुत्र नदी में स्थित माजुली द्वीप जो विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, जहां लोग निवास करते हैं तथा वर्तमान में इसे असम राज्य का एक जिला घोषित कर दिया गया है। अगला, नदी मैदान के संदर्भ में दोआब का अर्थ क्या है? दोआब का अर्थ पूछा जाता है, इसका मतलब होता है ऑप्शन ए, दो नदियों के बीच के भाग को क्या कहा जाता है? दोआब कहा जाता है। ठीक है, जैसे आपका पंजाब बना है तो पांच नदियों के बीच के क्षेत्र को क्या जाता है? पंजाब कहा जाता है। अगला, पंजाब के मैदान का निर्माण किन नदियों के द्वारा होता है? इंपॉर्टेंट है ये। पंजाब के मैदान का निर्माण किन नदियों के द्वारा? Option A Sindhu, Jhelum, Chenab, Ravi, Beas, Sutlej. Option A इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? पहला कह रहा है आपका, गंगा के मैदान का विस्तार घग्गर तथा तिस्ता नदियों नदियों के बीच है। गंगा के मैदान का विस्तार जो है घग्गर तथा तिस्ता नदियों के बीच स्थित है, सही है। दिल्ली और हरियाणा राज्य सिंधु और गंगा नदी तंत्र के बीच जल विभाजक है, गलत है। तीसरा आपका, ब्रह्मपुत्र का मैदान गंगा के मैदान के पश्चिम में स्थित है। ब्रह्मपुत्र का मैदान गंगा के मैदान के पश्चिम में स्थित है, ये आपका सही है। ये तीसरा गलत है, पश्चिम में नहीं, आपका ये पूर्व में स्थित है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। केवल एक और दो क्या सत्य है? गंगा के मैदान का विस्तार घग्गर एवं तिस्ता नदियों के बीच है। यह उत्तरी भारत के राज्यों हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड के कुछ भाग तथा पश्चिम बंगाल में फैला हुआ है। दिल्ली और हरियाणा राज्य सिंधु और गंगा नदी तंत्रों के बीच जल विभाजक का कार्य करते हैं, ये आपका सही है। ब्रह्मपुत्र का मैदान गंगा के मैदान के पूर्व में, विशेषकर असम में स्थित है। अगला प्रश्न है, आठ से दस किलोमीटर चौड़ाई की पतली पट्टी जो शिवालिक गिरिपात के समानांतर फैली है, फैली हुई है। इसके परिणाम स्वरूप हिमालय पर्वत श्रेणियों से बाहर निकलती नदियां यहाँ पर भारी जल भार जैसे बड़े शैल और गोलाश्म जमा करती हैं। सभी सरिताएं इस पट्टी में विलुप्त हो जाती हैं। देखिए ऐसे प्रश्न बनता है, पूरा डिटेल में दिया है, तो ऑप्शन डी उसे क्या कहा जाता है, उसे भाबर का क्षेत्र कहा जाता है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आठ से दस किलोमीटर चौड़ी चौड़ाई की पतली पट्टी जो शिवालिक के क्या होता है गिरिपात के समानांतर फैली हुई है। ठीक है, इसमें जो है नदियां आके क्या होती हैं, विलुप्त हो जाती हैं। भाबर शिवालिक गिरिपात के समानांतर फैली आठ से दस किलोमीटर चौड़ी एक पतली पट्टी है। हिमालय पर्वत श्रृंखला से बाहर निकलती हुई नदियां यहाँ पर भारी जलभार जैसे बड़े शैल और गुलाश्म का, कर, जमा कर देती है। सभी नदियां इस भाबर पट्टी में क्या होती हैं, विलुप्त हो जाती हैं। और इस पट्टी के दक्षिण में आपका नदियां पुनः निकल जाती हैं। वो कहाँ निकलती हैं, तराई में निकलती हैं नदियां। आगे बढ़ते हैं हम। अगला प्रश्न, भारत के उत्तरी मैदान के तराई क्षेत्र के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? देखिए जो है BPSC ऐसे प्रश्न जरूर पूछता है, तो आप लोग ध्यान से देखिएगा। BPSC सीटेट वगैरह में भी ऐसे प्रश्न बनते हैं, आपका बिहार दरोगा वगैरह में भी ऐसे प्रश्न बनते हैं। ठीक है, तो आप NCERT सबका बेस होता है, तो सभी प्रश्न एग्जाम के प्रश्न इसी से बनते हैं। अगला प्रश्न, भारत के उत्तरी मैदान के तराई क्षेत्र के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? अब तराई क्षेत्र की बात कर रहा है यहाँ पे। यह क्षेत्र भाबर के दक्षिण में अभी हमने बताया, और इस क्षेत्र, इस प्रदेश में भाबर क्षेत्र में विलुप्त नदियां जो है धरातल पर प्रकट हो जाती हैं, ये भी सही है। भाबर में क्या होती हैं, लुप्त हो जाती हैं और तराई पे आकर क्या हो जाती हैं, बाहर आ जाती है। दुधवा राष्ट्रीय पार्क इसी क्षेत्र में स्थित है। तो ऑप्शन डी, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। डिटेल देखते हैं। भारत के सॉरी भाबर के दक्षिण में तराई क्षेत्र है जिसकी चौड़ाई दस से बीस किलोमीटर है। भाबर क्षेत्र में लुप्त नदियां इस प्रदेश में धरातल पर निकल आती हैं। ठीक है, क्योंकि अभी इसके बारे में कुछ बताने की जरूरत नहीं है वैसे। और दुधवा नेशनल पार्क कहाँ पे है? ये आपका उत्तर प्रदेश में है, लखीमपुर खीरी जिले में स्थित है। अगला प्रश्न है, उत्तरी मैदान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? उत्तरी मैदान के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है, तो पहला कह रहा है उत्तरी मैदान का सबसे अधिक भाग पुरानी जलोढ़ मृदा से बना हुआ है, सही है। अगला है, उत्तर मैदान के बांगर क्षेत्र की मृदा में चूनेदार निक्षेप पाए जाते हैं, ये भी सही है। उत्तरी मैदान के बाढ़ वाले मैदान मैदानों के नए तथा युवा निक्षेप को खादर कहा जाता है, ये भी सही है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, उपयुक्त सभी सही है। उत्तरी मैदान का सबसे विशालतम भाग पुरानी जलोढ़ मृदा से बना है। वे नदियों के बाढ़ वाले मैदान के ऊपर स्थित हैं तथा वेदिका जैसे आकृति प्रदर्शित करते हैं। इस क्षेत्र को, इस भाग को क्या जाता है, बांगर के नाम से जाना जाता है।
और इस क्षेत्र की मृदा में चूनेदार निक्षेप पाए जाते हैं, जिसे स्थानीय भाषा में कंकड़ कहा जाता है। और जो खादर क्या होता है, जो नवीन जलोढ़ मिट्टी होती है उसे खादर कहा जाता है। ठीक है, अब बस इतना ही समझिए इसमें। अगला है प्रायद्वीपीय पठार से संबंधित नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पहला करा, इस पठारी भाग में सकरी तथा गहरी घाटियां पाई जाती हैं। अब पीछे ही पड़े, ये सकरी घाटियां नहीं चौड़ी घाटियां पाई जाती हैं। ठीक है, यहाँ की पहाड़ियाँ गोलाकार हैं, सही है। यह पट भारत के प्राचीनतम और स्थिर भूभागों में से एक है, ये भी सही है। तो इसमें आपका गलत पूछ रहा है, ठीक है, तो ये आपका गलत हो जाएगा। पहला ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, केवल एक आपका गलत है। ठीक, अगला है प्रायद्वीपीय पठार की सीमा निर्धारण से संबंधित नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा सुमेलित नहीं है। क्या पूछ रहा है, पठार की सीमा, तो आपका ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पश्चिम में आपका महादेव नहीं होगा, ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी इसका सही जवाब हो जाएगा। नदियों के मैदान से 150 मीटर ऊंचाई से ऊपर उठता हुआ प्रायद्वीपीय पठार तिकोने आकार का कटा-फुटा क्या कटा-फटा भूखंड है। उत्तर पश्चिम में आपका दिल्ली, कटक, अरावली का विस्तार है। पूर्व में बात करें राजमहल पहाड़ियाँ, पश्चिम में आपका गिर पहाड़ियाँ और दक्षिण में आपका कौन सा है, कार्डमम पहाड़ियाँ। प्रायद्वीपीय पठार की यह क्या है, सीमाएं निर्धारित करते हैं। उत्तर पूर्व में शिलांग तथा कार्बी आंगलांग का पठार भी इसी भूखंड का भाग है, हमने पीछे पढ़ा इसके बारे में। मालदा गैप से अलग होता है। अला निम्नलिखित में से कौन से पठार प्रायद्वीपीय पठार के भाग हैं? तो ऑप्शन डी पलामू का पठार, मालवा का पठार, कोयम्बटूर का पठार, कर्नाटक पठार, मेघालय का पठार, ये सब किसका प्रायद्वीपीय पठार के भाग है। ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाए हो जाएगा। इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं। अगला है निम्नलिखित में से कौन कौन सी प्राकृतिक स्थलाकृतियां प्रायद्वीपीय पठार में पाई जाती हैं। देखिए यह चैप्टर थोड़ा बड़ा है, इसमें लगभग अस्सी प्रश्न हैं। निम्नलिखित में से कौन सी प्राकृतिक स्थलाकृतियां प्रायद्वीपीय पठार में पाई जाती हैं? ऑप्शन बी केवल एक दो तीन पाँच, यानी टॉर, ब्लॉक पर्वत, पर्वत स्कंध और कौन सा नग्न चट्टान संरचना आपका ये कहाँ पाई जाती है, प्रायद्वीपीय पठार में। ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक, अलावा प्रायद्वीपीय पठार के अनेक हिस्से भू उत्थान व निमज्ज भ्रंश तथा विभ्रंश निर्माण प्रक्रिया के अनेक पुनरावर्ती दौर से गुजरे हैं, इसका प्रमाण है। तो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी एक और तीन, यानी आपका रिफ्ट घाटी और कौन सा ब्लॉक पर्वत। ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रायद्वीपीय पठार के संबंध में नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? समानता प्रायद्वीपीय पठार की ऊंचाई पश्चिम से पूर्व की ओर कम होती जाती है, तो ये आपका सही है। क्या पश्चिम से पूर्व क्या हो जाती है, कम हो जाती है। और प्रायद्वीपीय पठार के पश्चिमी और उत्तर पश्चिमी भाग में मुख्य रूप से काली मिट्टी पाई जाती है, ये भी आपका सही है। प्रायद्वीपीय पठार के उस पश्चिमी और उत्तरी पश्चिमी भाग में काली मिट्टी पाई जाती है, इस महाराष्ट्र गुजरात वगैरह में, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम।
प्रायद्वीपीय पठार से संबंधित दक्कन ट्रैप है, ये इंपॉर्टेंट है, दक्कन ट्रैप, ऑप्शन बी। काली मृदा से युक्त पठारी क्षेत्र को यहाँ पे क्या उसे क्या दक्कन ट्रैप, ऑप्शन क्या हो जाएगा बी इसका करेक्ट आंसर है। प्रायद्वीपीय पठार की एक विशेषता है यहाँ पाई जाने वाली काली मृदा, जिसे दक्कन ट्रैप के नाम से भी जाना जाता है। इसकी उत्पत्ति ज्वालामुखी से हुई है, इसलिए इसे शैल आग्नेय है। इसके शैल क्या है? आग्नेय है। वास्तव में इन शैलों का समय के साथ अपरदन हुआ, जिससे काली मिट्टी का निर्माण हुआ। काली मिट्टी किसके लिए उपयोगी होती है? कपास के लिए। अगला प्रश्न है, पश्चिमी घाट को स्थानीय तौर पर अनेक नाम दिए गए। पश्चिमी घाट के स्थानीय नाम के संदर्भ में कौन सा सुमेलित है? तो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, एक, तीन और चार, यानी महाराष्ट्र में से सह्याद्री, और तीन केरल में आपका इसका कार्डमम हो जाएगा, और चार आपका तमिलनाडु में आपका नीलगिरी हो जाएगा। तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन डी, दूसरा सुमेलित नहीं है, ध्यान रखिएगा इसको। आगे बढ़ते हैं, डिटेल पढ़ लेते हैं, थोड़ा इंपॉर्टेंट है ये। मुख्य उच्चावच लक्षणों के अनुसार प्रायद्वीप पठार के को तीन भागों में बांटा जा सकता है, दक्कन का पठार, मध्य उच्च भूभाग तथा उत्तरी पूर्वी पठार। दक्कन के पठार के पश्चिम में पश्चिमी घाट, पूर्व में पूर्वी घाट और उत्तर में सतपुड़ा, मैकाल और महादेव पहाड़ियां हैं। पश्चिमी घाट को स्थानीय तौर पर अनेक नाम दिए गए, जैसे महाराष्ट्र में सह्याद्री, कर्नाटक में और तमिलनाडु में आपका नीलगिरी तथा केरल में आपका अन्नामलई और इलायची कार्डमम पहाड़ियाँ। ठीक है, आपका ये इसका हो जाएगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन पश्चिमी घाट के संदर्भ में सही नहीं है? ये सब प्रश्न बनते हैं। पश्चिमी घाट के संदर्भ में कौन सा सही है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल दो और चार, यानी अधिकांश प्रायद्वीपीय नदियों की उत्पत्ति पश्चिमी घाट से होती है, सही है। पश्चिमी घाट सतत तथा उन्हें केवल दरों के द्वारा ही पार किया जा सकता है, ये भी आपका सही है। पश्चिमी घाट की ऊंचाई उत्तर से दक्षिण की ओर घटती जाती है, आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, घटती नहीं है, बढ़ती है। ठीक है, पश्चिमी घाट की ऊंचाई उत्तर से दक्षिण की ओर बढ़ती चली जाती है, यही हमने बताया। बाकी जो नदियां हैं यहीं से पश्चिमी घाट से होकर निकलती हैं आपका, जैसे कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, भीमा, तुंगभद्रा, ये सब नदियां वहां से निकलती हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ये आपका ये प्रायद्वीपीय भारत के क्या दिए हैं, दर्रे दिए हैं, तो कौन सा सुमेलित नहीं पूछ रहा है? तो ऑप्शन बी, दो और तीन इसमें सुमेलित नहीं है, यानी दो और तीन जो है इसमें सुमेलित नहीं है। बाकी थालघाट महाराष्ट्र में, दीफू आपका कहाँ पे, अरुणाचल प्रदेश में दर्रा दिया है, ये ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। थालघाट जो है पश्चिमी घाट का एक प्रमुख दर्रा है जो कि महाराष्ट्र में अवस्थित है। पश्चिमी घाट के सह्याद्री में अवस्थित यह पर्वतीय दर्रा मुंबई को नासिक से जोड़ता है आपका थालघाट। पूछा जाता है नासिक को मुंबई, थालघाट। ठीक है, पालघाट की बात करें तो पालघाट जो है किसको जोड़ता है? तो ये नीलगिरी पहाड़ी व अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच स्थित है। यह दर्रा केरल तथा तमिलनाडु राज्य को के बीच में जो है यातायात के लिए मार्ग प्रदान करता है। भोर घाट की बात करें तो ये आपका मुंबई से थाने को जोड़ता है और दीफू दर्रा यह भारत व म्यांमार के बीच स्थित है, अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। चारों ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियां पश्चिमी घाट के अंतर्गत शामिल हैं? पश्चिमी घाट के अंतर्गत कौन सी पहाड़ियां शामिल हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑप्शन बी एक, दो और चार, ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा, यानी एक, दो और आपका कौन सा चार, ऑप्शन बी इसका कर, ये पश्चिमी घाट का पूछा है, ठीक है, एक, दो और चार होगा। एक मिनट, एक, दो और चार, ये जो नल्ला आ, मल्ला और जावादी है ये आपका पूर्वी घाट की पहाड़ी है, पूर्वी घाट की पहाड़ी है, ये सब ध्यान रखिए, प्रश्न बनते हैं इससे। अगला, प्रायद्वीपीय पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, प्रायद्वीपीय पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो ऑप्शन ए अन्नामुड़ी जो है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अन्नामुड़ी जो है दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है, इसकी ऊंचाई कितनी है? छब्बीस सौ पंचानवे मीटर इसकी ऊंचाई है, जो पश्चिमी घाट की अन्नामलाई पहाड़ियों में यह स्थित है। दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दोदा बेट्टा है। दोदा बेट्टा जो है ये नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है, ये पॉइंट्स भी आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट निम्न में से किन पहाड़ियों में आपस में मिलते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट, टिक लगाइएगा इस पे। पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट निम्न में से किन पहाड़ियों में आपस में मिलते हैं? तो आपका नीलगिरी पहाड़ी, ऑप्शन बी। प्रैक्टिस सेट कराते समय समय जो है ये सारे प्रश्न आ चुके हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? गलत कथन यहाँ पे पूछ रहा है यहाँ पे, तो हो जाएगा इसका ऑप्शन सी, उदमंगलम जिसे ऊटी के नाम से जाना जाता है, अन्नामलाई पर्वत में स्थित एक महत्वपूर्ण हिल स्टेशन है, यही आपका गलत है। बाकी पश्चिमी घाट पूर्वी घाट की अपेक्षा ऊंचे हैं, सही है, ये पश्चिमी घाट ज़्यादा ऊंचा है, ये इसलिए दक्षिण भारत सबसे ऊंची चोटी पश्चिमी घाट पे ही है। पश्चिमी घाट का विस्तार सतत है जबकि पूर्वी घाट का विस्तार सतत नहीं है, ये सही है। पूर्वी घाट का सबसे ऊंचा शिखर जिंदघाड़ा है, तो ये आपका तीसरा कथन आपका सत्य है। उदमंगलम या ऊटी तमिलनाडु राज्य का पर्वतीय शहर है जो नीलगिरी पहाड़ी पर स्थित है, ठीक है, नीलगिरी पहाड़ी पर स्थित है, ना कि आपका अन्नामलाई पर, ठीक है। पश्चिमी घाट पूर्वी घाट की तुलना में क्या है? अपेक्षा ऊंचा है। पूर्वी घाट की छः हजार सॉरी छः सौ मीटर और औसत ऊंचाई की तुलना में पश्चिमी घाट की ऊंचाई कितनी है? नौ सौ मीटर से सोलह सौ मीटर तक स्थित है ये। आगे बढ़ते हैं हम, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, हाँ ये देख लेते हैं। पूर्वी घाट के दक्षिण पश्चिम में सेवसराय तथा जावदी की पहाड़ियां स्थित है। पूर्वी घाट का सबसे ऊंचा शिखर जिंदघाड़ा जो सोलह सौ नब्बे मीटर है तथा महेंद्रगिरी इस घाट की एक अन्य महत्वपूर्ण चोटी है। इस घाट का घाट का काफी अपरदन, काफी क्या होता है, अपरदन हो चुका है, तो ये आप ध्यान रखिएगा, पूछा जाता है कभी कभी महेंद्रगिरी भी दिया जाता है, ये यही आप मानिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रायद्वीपीय पठार के मध्य उच्च भूभाग से संबंधित नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। प्रायद्वीपीय पठार के मध्य उच्च भूभाग से संबंधित नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पहला कह रहा आपका, अपने भूगर्भीय इतिहास में यह क्षेत्र कायांतरित प्रक्रियाओं से गुजर चुका है, सही है। दूसरा आपका कह रहा है मध्य उच्च भूभाग का पूर्वी विस्तार राजमहल पहाड़ियों तक है, ये भी आपका सही है। पश्चिम में अरावली पर्वत इसकी सीमा बनाता है, जो कि ब्लॉक पर्वत का उत्कृष्ट उदाहरण है। ब्लॉक पर्वत का नहीं है, ये अवशिष्ट पर्वत का है। ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। एक और दो आपका दोनों सही है। मुख्यतः उच्च लक्षणों के अनुसार प्रायद्वीप पठार को तीन भागों में बांटा जाए, दक्कन का पठार, मध्य उच्च भूभाग और उत्तर पूर्वी। ध्यान रखिएगा, जो प्रायद्वीपीय पठार है उसको तीन भागों में, दक्कन का पठार, मध्य उच्च भूभाग का पठार और उत्तर पूर्वी पठार के भाग में बांटा गया है ये। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम। मेघालय के पठार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? मेघालय के पठार के बारे में पूछ रहा है यहाँ पे, कौन सा कथन क्या पूछ रहा है, सत्य है। तो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, एक और तीन सत्य है। यानी मेघालय का पठार प्रायद्वीप पठार का ही विस्तार है, हमने बताया अभी, मालदा गैप से अलग होता है। मेघालय के पठार पर खनिज पदार्थों के निक्षेप नहीं मिलते हैं, गलत है ये। मेघालय के पठार पर अवस्थित चेरापूंजी नग्न चट्टानों से ढका है और यहाँ वनस्पति लगभग नहीं के बराबर है, तो ये आपका सही है। ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, छोटा नागपुर के पठार की तरह ही आपका मेघालय के पठार में कोयला, लोहा, सिलेमाइट, चूने के पत्थर, यूरेनियम जैसे इसमें खनिज पदार्थ पाए जाते हैं। उत्तरी पूर्वी पठारी क्षेत्र में अधिकतर वर्षा दक्षिणी पश्चिमी मानसून से होती है। परिणाम स्वरूप मेघालय का पठार अति अपरदित भूतल है। चेरापूंजी नग्न चट्टानों से ढका स्थल है और यहाँ वनस्पति लगभग नहीं के बराबर है। नौकरेक हिमालय पर्वत की सबसे ऊंची चोटी, ये ध्यान रखिएगा। नौकरेक जो है हिमालय पहाड़ पठार की जो है सबसे ऊंची चोटी है। अगला प्रश्न है, मेघालय पठार के को तीन भागों में बांटा गया है, गारो, खासी और जयंतियां। इसका विभाजन किस आधार पर? ऑप्शन डी जनजातियों के आधार पर। ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। गारो, खासी, जयंतिया पहाड़ी पूछा जाता है, जनजाति पूछा जाता है ये। अगला है पूर्वी घाट का विस्तार है। पूर्वी घाट का विस्तार पूछ रहा है तो ऑप्शन ए महानदी से दक्षिण में नीलगिरी तक स्थित है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। अभी हमने पढ़ा जो है जहां पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलते हैं कहाँ पे, नीलगिरी पर मिलते हैं। ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न, भारतीय मरुस्थल के संदर्भ में नीचे दिए कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे मरुस्थल के बारे में बात कर रहा है यहाँ पे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल दो और तीन जो है इसमें सही है। यानी भारतीय मरुस्थल अरावली पर पहाड़ियों के दक्षिण पश्चिम में स्थित, ये गलत है। इस क्षेत्र की भूगर्भिक चट्टान संरचना प्रायद्वीपीय पठार का विस्तार है, हमने पढ़ा था। और लूनी नदी इस क्षेत्र की एक महत्वपूर्ण नदी, ये भी आपका सही है। ऑप्शन टू दोनों सही है, दो और तीन। ठीक है, विशाल भारतीय मरुस्थल अरावली पर्वत के उत्तर पश्चिम में स्थित है। कहाँ पे है? उत्तर पश्चिम में स्थित है। दक्षिण पश्चिम दिया है, उत्तर पश्चिम में स्थित है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं आपका बरखान स्थलाकृति का संबंध है। बरखान स्थलाकृति का संबंध जो है किससे है? ऑप्शन ए मरुस्थल से। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाए। इसके बारे में देख लेते हैं थोड़ा। बरखान अर्धचंद्राकार बालू के टीले को कहते हैं, जिसका विस्तार भारतीय मरुस्थल के बहुत अधिक क्षेत्र पर है। भारत पाकिस्तान की सीमा के समीप लंबवत बालू के टीले प्रमुखता में पाए जाते हैं। जैसलमेर के समीप बरखान के समूह देखे जा सकते हैं। भारतीय मरुस्थल एक उबड़ खाबड़ भूतल है जिस पर बहुत से अंदर रेतीले और बरखान पाए जाते हैं। अगला निम्नलिखित में से कौन सी स्थलाकृतियां भारतीय मरुस्थली में क्षेत्र में पाई जाती हैं? तो ये कौन सी पाई जाती हैं? तो ऑप्शन ए एक, दो और तीन पाई जाती हैं। यानी कौन कौन सी? स्थानांतरित रेतीले टीले पाए जाते हैं, छत्रक चट्टाने और मरुद्यान पाए जाते हैं हमारे भारतीय मरुस्थल क्षेत्र में। ठीक, ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत श्रीलंका के बीच अवस्थित है। भारत और श्रीलंका के बीच अवस्थित कौन सा? एक और चार तीन, यानी कौन सा? पाक संधि और कौन सा? मन्नार की खाड़ी, पीछे हम पढ़ चुके हैं। ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाएगा। न्यू मूर द्वीप बंगाल की खाड़ी में पश्चिम बंगाल के समीप अवस्थित है, जबकि पीरम द्वीप कहाँ पे है? खंबात की खाड़ी में अवस्थित है। अगला पश्चिमी तटीय मैदान के संदर्भ में नीचे दिए कथनों पर विचार कीजिए। पश्चिमी तटीय मैदान के बारे में बात कर रहा है यहाँ पे, आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल दो और तीन सही है। पश्चिमी तटीय मैदान मध्य में चौड़े परंतु उत्तर तथा दक्षिण में संकीर्ण है, यह गलत है। दूसरा कर आपका पश्चिमी तटीय मैदान जलमग्न तटीय मैदान के उदाहरण है, सही है। पश्चिमी तटीय मैदान में बहने वाली नदियां डेल्टा नहीं बनाती हैं, तो ये सही है। तो ये आपका ऑप्शन बी, डेल्टा नहीं बनाती हैं, कौन से बनाती हैं? तो आपका एस्चुरी का निर्माण करती हैं, जैसे नर्मदा, ताप्ती वगैरह हो गई। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम। पश्चिमी घाट पश्चिमी तट पर पत्तनों एवं बंदरगाहों के विकास के लिए प्राकृतिक परिस्थितियां प्रदान करता है। पश्चिमी तटीय मैदान एक जलमग्न संकीर्ण पट्टी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, एक और दोनों सही है और ए आर की सही व्याख्या करता है। करा पश्चिमी तटीय पत्तनों एवं बंदरगाहों के विकास के लिए प्राकृतिक परिस्थितियां प्रदान करता है पश्चिमी तट, और क्यों कारण है इसका, इसका पश्चिमी तटीय मैदान एक जलमग्न संकीर्ण पट्टी है। ठीक है, कारण और कथन दोनों सही है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, पश्चिमी तटीय मैदान के विभाजन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है, सुमिलित नहीं है? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। केरल जो है कोरोमंडल तट नहीं होगा, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। बाकी गुजरात काठियावाड़ तट सही है, महाराष्ट्र कोंकण तट, कर्नाटक आपका मालाबार तट और केरल जो है आपका कोरोमंडल, ये गलत हो जाएगा। देखिए गुजरात का कच्छ, गुजरात का कच्छ और काठियावाड़ तट, महाराष्ट्र का कोंकण तट, कर्नाटक और केरल का क्या है आपका मालाबार तट है। और पूर्वी तटीय मैदान का दक्षिणी भाग क्या कहलाता है आपका? कोरोमंडल तट। ये आपका कोरोमंडल आपका हो जाएगा ये तमिलनाडु का तट। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पश्चिमी तटीय मैदान पर स्थित प्राकृतिक बंदरगाह है? तो ये आपका प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? ऑप्शन सी दो तीन पाँच, दो तीन और पाँच, ये आपका पश्चिमी तटीय मैदान पे है, यानी न्हावा शेवा, मंगलोर और कांडला। ठीक है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कांडला कहाँ पे है आपका? गुजरात राज्य में स्थित है। मझगांव आपका महाराष्ट्र के मुंबई तट पर स्थित है। न्हावा शेवा आपका ये भी मुंबई के निकट स्थित है। ठीक, और मोरमुगांव बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपका गोवा में स्थित है। न्यू मंगलोर कहाँ पे स्थित है? कर्नाटक में। कोचीन बंदरगाह कहाँ पे स्थित है? तो ये आपका कोचीन केरल में स्थित है। ठीक है, ये आपका पश्चिमी घाट के हो गए। पूर्वी घाट की बात करते हैं हम तो आपका कोलकाता, आपका हल्दिया, पारादीप, विशाखापत्तनम, चेन्नई, तूतीकोरन या V O Chidambaram port trust जो तमिलनाडु में है, ये आपका कहाँ पे है? तो ये आपके सारे पश्चिमी तट में है। ठीक है, ओ सॉरी पूर्वी तट पे है। आगे बढ़ते हैं, नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। कयाल कोंकण तट की विशेष स्थलाकृति है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा चुका है। ये कयाल कोंकण तट की विशेष स्थलाकृति है, गलत है। कयाल का प्रयोग मछली पकड़ने और अंतःस्थलीय नौकायान के लिए किया जाता है, ये सही है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए डिटेल देखते हैं इसके बारे में। कयाल ये मालाबार तट की विशेषता है, किसकी है? मालाबार यानी केरल में पाया जाता है ये, जिसका प्रयोग मछली पकड़ने और अंतःस्थलीय नौकायान के लिए किया जाता है। कयाल पर्यटकों के लिए विशेष आकर्षक केंद्र है। केरल के पुन्नामदा कयाल में प्रतिवर्ष प्रसिद्ध नेहरू ट्रॉफी वल्लम काली यानी नौका दौड़ का आयोजन किया जाता है। अल्लाह नीचे दिए कथनों पर विचार कीजिए। पहला कर आपका पूर्वी तटीय मैदान पश्चिमी तटीय मैदान की तुलना में चौड़े और उभरे हुए हैं। पूर्वी तटीय मैदान कह रहा है पश्चिमी तटीय मैदान की तुलना में चौड़े और उभरे हुए हैं, सही है। ये जो पूरब में है ये आपका चौड़े हैं। पूर्वी तटीय मैदान पर बहने वाली नदियां यहाँ पर लंबे और डेल्टा बनाती हैं। पूर्वी तट पर जो गंगा वगैरह जाती हैं डेल्टा बनाती हैं, सही है। पूर्वी तटीय मैदान पर पत्तनों एवं पोतासरों का विकास करना मुश्किल होता है, ये भी आपका सही है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी सभी सही है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। नीचे दिए गए कुछ पर्वत चोटियों पर विचार कीजिए। पहला कर आपका सैंडल पीक, दूसरा आपका माउंट डियोली और माउंट कुयोब, माउंट और थुर इलर, थुर इलर है। तो ये आपका कह रहा है उपयुक्त पर्वत चोटियां अवस्थित हैं। तो आपका ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। Sandal peak, mount Kuyobi, mount Diobali और माउंट थुर इलर। ठीक है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। उत्तरी अंडमान में अवस्थित सैंडल पीक इस द्वीप की सबसे ऊंची चोटी है, ये भी आप ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न है, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी द्वीप स्थित है। इंपॉर्टेंट है ये, कहाँ पे? तो ऑप्शन ए मध्य अंडमान के पूर्व में स्थित है। अंडमान निकोबार में, लेकिन कहाँ पे? मध्य अंडमान के पूर्व में स्थित है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाए। NCERT Class 11 में बैरन द्वीप को निकोबार द्वीप समूह में स्थित बताया गया है, ये पॉइंट्स पे आप ध्यान रखिएगा। अगला है 10 डिग्री चैनल पृथक करता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, 10 डिग्री चैनल किसे पृथक करता है? तो ऑप्शन ए अंडमान को निकोबार द्वीप समूह। ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला अंडमान निकोबार द्वीप समूह में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? अंडमान द्वीप निकोबार में तो ऑप्शन में सदाबहार पाए जाते हैं। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं यहाँ पे। अगला लक्षद्वीप के संबंध में नीचे दिए कथन पर विचार कीजिए। लक्षद्वीप के बारे में कह रहा है, लक्षद्वीप समूह छोटे छोटे प्रवाल द्वीपों से बना है, सही है। 10 डिग्री चैनल इस द्वीप को दो भागों में बांटता है। तीसरा आपका इस द्वीप समूह के उत्तर में कन्नूर द्वीप एवं दक्षिण में अमीनी द्वीप स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, केवल एक और दो आपका सही है। कथन एक सत्य है, केरल के मालाबार तट पर स्थित के समीप स्थित लक्षद्वीप समूह छोटे छोटे प्रवाल द्वीपों से बना है। पहले इनको लक्का द्वीप या मिनिकॉय तथा अमीनी द्वीप के नाम से जाना जाता था। 1973 में इनका नाम लक्षद्वीप रखा गया, जहां पर 36 द्वीप हैं और इसमें 11, कुछ अन्य सूत्रों में 10 भी पढ़ने को मिलता है, पर भी मानव आवास करते हैं। कथन दो सत्य है, 11 डिग्री चैनल पूरे द्वीप समूह को दो भागों में बांटता है। ठीक है। अगला प्रश्न है, पिटली द्वीप जहां मनुष्य का आवास नहीं है तथा वहां एक पक्षी अभ्यारण्य है, भारत में यह किस जगह पे है? तो भारत में कहाँ पे? ऑप्शन बी लक्षद्वीप समूह में स्थित है आपका पिटली द्वीप। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। देखिए ये जो है इसमें आपका 84 प्रश्न थे इस चैप्टर में। अब अगला चैप्टर है आपका भारत का अपवाह तंत्र। इसके, इसके प्रश्नों को हम अगली वीडियो में कवर करेंगे। ये वीडियो आपको जो है अगर इस पर आप आ, अच्छे जो है इसको शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे तो हम जो है इसको 1 बजे आपको जो है वीडियो देंगे, नहीं तो आपको शाम को 5 बजे आपको वीडियो मिल जाएगी। ठीक है, ये रहे आज के प्रश्न। Thank you for watching.